तो बाबू लोग, चारों तरफ आजकल knull knull बहुत हो रहा है, जिससे सभी लोग knull को जानने के लिए कतई नल्ले हो गए। इतने डीप स्टडी अगर ट्वेल्थ बोर्ड में कर लेते तो नाइंटी परसेंट अबव होते सभी के मार्क्स। knull vs Venom ये हमें देखने को मिलने वाला है, जिसकी एक झलक हम भी डिफाइन करेंगे, लेकिन उससे पहले knull को भी जान लेते हैं कि आखिर ये महाप्राणी है कौन। तो आओ स्टार्टिंग में ही बता दूं, knull venom का बाप है, जिसका खुद knull ने बनाया है। यूनिवर्स की क्रिएशन से भी पहले जब कोई नहीं था, माना जाता है इस खालीपन और अंधेरे में knull का वास था पहले से ही। लेकिन तभी इस वॉइड में सेलेस्टियल ने क्रिएशन करने की सोची और तभी सेलेस्टियल आते हैं जो गॉड लेवल बीइंग माने जाते हैं और यहाँ आके इस वॉइड में अपनी पेलने की कोशिश करने हैं, जहां knull का वास पहले से ही था, क्योंकि he likes darkness. Then celestial दुनिया का निर्माण करते हैं। इतने में knull उनसे भिड़ता है, उन्हें इंटरप्ट करता है क्योंकि उसे गुस्सा आता है जो बिना परमिशन उसके घर में घुस के अपनी क्रिएशन कर रहे थे। तभी knull अपनी एक सिम्बियोट स्वॉर्ड बनाता है जिससे वो एक सेलेस्टियल की मुंडी उड़ा देता है। इसी इंसिडेंट के बाद बाकी के सेलेस्टियल उसे उसी वॉइड में कैद कर देते हैं, जहां बाद में वो सेलेस्टियल के सर में अपनी कलाकारी करने लगा और सेलेस्टियल के सर की उसी आंख से अपनी स्वॉर्ड को रीशेप किया और एक नई फाइन स्वॉर्ड बनाया उस पवित्र अग्नि से, जिससे वो उसके वॉइड में लाइट लाने वालों को मारने लगा। और बाद में उस स्वॉर्ड का नाम ऑल ब्लैक नेक्रो स्वॉर्ड पड़ा, यानी गॉड स्लेयर। तभी ये क्रिएशन गॉड से लड़ते वक्त गोर के प्लेनेट पर उसकी स्वॉर्ड गिर जाती है, जो हमने थॉर लव एंड थंडर में देखा ही था। उस तलवार से गॉड्स को कैसे खत्म करता है गोर एंड वगैरह वगैरह वगैरह। तभी knull अपनी तलवार से दूर रहने के कारण उसने जाना कि अपने से कमजोर बीइंग के साथ वो कोलैब कर सकता है, यानी इन्फेक्ट कर सकता है और उन्हें सिम्बियोट में कन्वर्ट करके अपने कंट्रोल में ले सकता है और अपनी एक आर्मी भी तैयार कर सकता है। इसी बीच वो अपने सिम्बियोट ड्रैगन बना डालता है, जिनका नाम उसने ग्रैंडल रखा, जिन्हें वो अलग अलग प्लेनेट पर भेजता है लाइटनेस को खत्म करके डार्कनेस लाने के लिए। और उन्हीं में से दो ड्रैगन अपने अर्थ में भी आते हैं और यहाँ इन दो ड्रैगन का मुकाबला थॉर से हुआ और थॉर के थंडर ने उन ड्रैगन्स का knull से कनेक्शन तोड़ दिया, जिससे वो सिम्बियोट ड्रैगन फर्स्ट टाइम अपने दिमाग से होस्ट ढूंढने लग जाते हैं इंडिविजुअली। और इस कनेक्शन ब्रेकडाउन से knull को बहुत बड़ा झटका भी लगा, जिससे बाकी के सिम्बियोट knull की घेराबंदी करने लग गए और वो अपनी ही क्रिएशन में डूब गया, यानी घिर के रह गया इस सिम्बियोट नुमा काले कीचड़ से, जो एक तरह से इसके लिए जेल बन गया, जिसे नाम दिया गया क्लिंटार प्लेनेट। और ट्रेलर में हमने देखा कि knull डार्क सिम्बियोट कीचड़ से घिरा हुआ बैठा है, जहां venom ने भी क्लिंटार का एड्रेस किया था फर्स्ट मूवी, यानी his home planet, जहां से उसका ओरिजिनेशन था। तो बाबा मूवी के अकॉर्डिंग अगर बात करें, ये था knull, जिसका वो वाला पार्ट दिखा रखा है जब वो क्लिंटार में सारे सिम्बियोट के बीच में कैद होके बैठा है। बात अगर knull vs Venom की करें तो ये knull के सामने बस एक तिनके के समान है, जो इस जो इसे चुटकियों में मसल के रख देगा और ईजिली venom को एडी ब्रॉक से अलग करके venom को अपनी किसी एक उंगली में अंगूठी की तरह कैद कर लेता है और एडी ब्रॉक को अर्थ पर वापस फेंक देता है। लेकिन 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 शायद हमें venom और knull का पंगा इसमें ना देखने को मिल पाए, क्योंकि जितना पार्ट ट्रेलर में इस्तेमाल हुआ है knull का, उतना ही पार्ट मूवी में हमें देखने को मिलेगा शायद, डेफिनेटली।
बाकी इससे आगे किसी दूसरी वीडियो में बात करेंगे कि इसे टक्कर कौन कौन दे पाएगा, हरा कौन कौन पाएगा, और ये जब अर्थ में आएगा तब किस लेवल की तबाही मचाएगा जिसे रोकने के लिए सारे एवेंजर्स, एक्समैन भी कम पड़ जाते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही बाबा। वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना। knull की और कोई भी इंफॉर्मेशन मुझसे मिस हो गई हो तो जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में बता के जाना, उसके लिए पहले से ही माफ़ी।